Hello my lovely home bakers, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, कभी-कभी हमारे घर में हमारे ऊपर इतनी जिम्मेदारियां हो जाती हैं कि हमें वो भी निभानी होती हैं और अपने काम के प्रति भी हमें सजगता और उस पर भी मतलब एक फेथ ट्रस्ट रखना पड़ता है। तो दरअसल ये जो केक का order आया था ये मेरे होम टाउन जाने के दिन ही मुझे दो घंटे पहले आया था और मैंने उसे भी मना नहीं किया। हालांकि मेरी पैकिंग साइड में चल रही थी, बट मैंने ये भी order कंप्लीट करके दिया सो that मुझे एक video मिल जाएगी और मैं आपका एक भी दिन खाली बिना रेसिपी के अपने चैनल पर जाने नहीं दूंगी। तो यहाँ पर मुझे आठ कप केक्स का order आया था, चार पाइनएप्पल Flavour का और चार chocolate Flavour का। तो यहाँ पर मैंने लगभग सौ ग्राम प्रीमिक्स लिया है, एक कप को भर करके नहीं लिया था, नहीं तो छह Cupcake बन जाते हैं और मुझे केवल चार ही बनाने थे। और उसमें एक टेबल स्पून नहीं बल्कि उससे हल्का सा कम मैंने ऑयल डाला है, थोड़ा सा पाइनएप्पल का इमल्शन डाला है जिसमें Flavour और कलर दोनों आ जाते हैं। और यहाँ पर मेरे पास थे ये पेपर के मोल्ड जो मैं थोड़े दिन पहले ही लेकर के आई थी, तो चार मैंने मोल्ड रख दिए हैं। और ये जो आइसक्रीम का स्कूपर होता है ना, उसकी मदद से अब मैं ये बैटर इसमें डाल दूंगी। इससे फ्रेंड्स बहुत सारे लोग बोलते हैं मैम फायदा क्या है, हम पे तो स्पून ही है। तो देखिए बिल्कुल भी कप के आसपास नहीं लगता है और बराबर मेजरमेंट में जाता है। तो अगर आपके आसपास ये मिल जाए किसी भी बर्तन वाली दुकान पर या मॉल वगैरह में मिल जाता है तो जरूर लाइएगा। और ये देखिए मेरे पूरे प्रीमिक्स के बैटर से जो मैंने लिया था उससे चार Cupcake आराम से बन गए हैं। अगर आप उस कप को भर करके लेते तो छह बन जाते, बट मेरा हल्का सा मैंने खाली रखा था और उसी की वजह से चार ये बन गए हैं। और बच्चे बोल रहे थे कि मम्मा थोड़ा और ले लेती तो हमारे लिए और बना देती, तो मैंने बोला नहीं तुम्हारा नेक्स्ट में बनाऊंगी, अभी मुझे ये order कंप्लीट करने दो। तो देखिए उसी बाउल में अब जल्दबाजी में मैं chocolate premix डालूंगी। आप दूसरा साफ बर्तन भी ले सकते हैं, बट मैं उसी में बना रही हूँ। तो यहाँ पर इसमें भी मुझे चार ही chocolate वाले Cupcake बनाने हैं, बट chocolate वाले जो कपकेक्स होते हैं ना वो ज़्यादा फूलते नहीं हैं। तो यहाँ पर भी मैं देखिए पूरा भर करके नहीं लूंगी। और यहाँ पैकेट का शायद जो मुंह है मैंने थोड़ा छोटा कट किया है क्योंकि जाने वाली हूँ ना तो ये सामान ज़्यादा खोल लूंगी तो ठीक नहीं रहेगा। तो यहाँ देखिए हल्का सा खाली छोड़ूंगी और बस मैं इसे डाल दूंगी, तो मेरे आराम से चार Cupcake बन जाएंगे। तो इसके अंदर भी सेम वैसे ही ऑयल डाल देंगे, पूरा एक टेबल स्पून भर करके नहीं डालूंगी, जैसे कप में थोड़ी जगह छोड़ दी थी ऐसे ही ऑयल में भी छोड़ दी है। थोड़ा सा डालूंगी पानी और ये बैटर हमारा स्मूथ सा बन जाएगा। और मैंने वही बीटर वही बाउल यूज़ किया है, बट आप सेपरेट बाउल और साफ अपना बीटर यूज़ कीजिएगा। मुझे थोड़ी सी जल्दबाजी थी, बट इसमें ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, chocolate का Flavour ही आएगा। और ये देखिए स्मूथ सा बैटर हमारा बन गया है। और chocolate का या कोई भी बैटर आप बना रहे हैं स्पेशली Cupcake के लिए तो बैटर थोड़ा थिक रखिएगा। अभी आपको ये पतला लग रहा होगा, बट जैसे जैसे थोड़ी देर होगी ना ये अपने आप सेटल आउट होके थिक हो जाएगा। आपने देखा होगा मार्केट के प्रीमिक्स में बैटर एकदम पहले तो पतला लगता है, लेकिन बाद में आप दस मिनट उसे छोड़िए वो गाढ़ा होने लगता है क्योंकि वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो यहाँ पर उसी स्कूपर से देखिए मैं डाल रही हूँ और आज अपनी ही बात को मैं उल्टा कर रही हूँ। देखिए साइडों में लग गया है क्योंकि मुझे इतनी जल्दबाजी थी कि काम जल्दी से सेट आउट करके मुझे ओटीजी को ठंडा भी करना था और मतलब ये order भी देना था। तो जल्दबाजी का काम है, बट आप इत्मीनान से आराम से तसल्ली से कीजिएगा। और यहाँ देखिए बराबर मैंने मेजरमेंट लिया था तो चारों मोल्ड के अंदर बढ़िया से बैटर डिवाइड मेरा हो गया है। अब मैं इसे थोड़ा थोड़ा टैप कर दूंगी। मैंने साइड्स को ना टिश्यू पेपर से पहुंच भी दिया, अदरवाइज वो लगा रह गया ना तो वो ब्राउन होकर के ना थोड़ी सी हमारी शो खराब हो जाएगी।
तो बढ़िया से मैंने इन्हें टैप कर दिया और अब मैं इन्हें करूँगी बेक। वैसे तो बेक आप गैस पर कढ़ाई में भी कर सकते हैं, उसका भी मैंने डिटेल मेथड आपके साथ शेयर किया है, बट अगर आप बेस्ट चाहते हैं कि फटाफट आपके बढ़िया से एकदम बेकरी स्टाइल Cupcake बन करके रेडी हो जाए, वो भी केवल 20 मिनट में, तो आप इन्हें बेक कीजिएगा ओटीजी में। मेरे पास ये देखिए फ्रेंड्स 25 लीटर Agaro का ओटीजी है और इसे मैंने 10 मिनट के लिए प्रीहीट करने रख दिया था और अब इसे खोल करके मिडल रैक में मैं इसे बेक करूँगी। और आप देख सकते हैं मैंने बेकिंग ट्रे ब्लैक वाली ली है, क्योंकि जब भी आप किसी पेपर के मोल्ड में baking कर रहे हो तो आपको यही यूज करनी चाहिए, इससे टेम्परेचर मेंटेन रहता है और नीचे की जो चीज़ का कलर है वो ज़्यादा ब्राउन नहीं होता। अब यहाँ पर टाइम मैंने दे दिया 25 मिनट्स, नीचे की रॉड्स को ऑन करके मैंने 170 डिग्री पर इन्हें बेक कर लिया है और आप देख सकते हैं रिजल्ट एकदम परफेक्ट आया है। तो आप भी इस ओटीजी को मंगवा सकते हैं, इसका ऑनलाइन Purchase link मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड है। बहुत ही बढ़िया ओटीजी है फ्रेंड्स, मैं बहुत दिनों से इसे यूज कर रही हूँ और इसके रिजल्ट एकदम परफेक्ट आते हैं। और यहाँ पर देखिए बढ़िया से एक जैसे हमारे ये Cupcakes रेडी हुए हैं। अब इन्हें आप थोड़ा सा ठंडा कर लीजिएगा और मुझे ये filling वाले बनाने हैं। एक्चुअली मैं अगर इसके ऊपर डायरेक्ट क्रीम लगा के दे दूंगी ना तो वो किसी को पसंद ही नहीं आते, जब से मैंने उन्हें filling वाले ये Cupcakes बनाकर दिए हैं। तो आप भी कोई भी order आता है, भले इसमें आपका थोड़ा सा एक्स्ट्रा सामान लग जाए, उसका प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं, बट किसी को भी ऐसे Cupcake बनाकर ऊपर क्रीम लगाकर मत दीजिएगा, आप उसमें filling करके दीजिएगा। यहाँ पर ये मेरे थोड़े हल्के अभी गर्म है क्योंकि मैं जल्दबाजी में काम कर रही हूँ, बट जब ये ठंडे हो जाएंगे ना तो आप इन्हें आराम से इस तरीके से स्कूप आउट कर सकते हैं और इसमें कैविटी बना सकते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि ये गर्म है तो देखिए टूट फूट रहे हैं, बट मैं अपना काम चला रही हूँ और स्पून की मदद से मैं इनमें कैविटी बना रही हूँ। और कोई मुझे सजेस्ट कर रहा था कि मैम आप ऐसे इसमें स्कूप कर सकते हैं, बट अब मैं वो आइडिया भूल गई हूँ, तो प्लीज़ आप दोबारा बताइएगा कि कैसे इसमें और अच्छी सी कैविटी बनाई जा सकती है। और यहाँ पर अब मैं पाइनएप्पल वाले में भी कैविटी बना रही हूँ क्योंकि इसमें भी मैं filling करने वाली हूँ। अब बारी आती है कि आप इसमें filling क्या करेंगे। तो देखिए पाइनएप्पल Flavour वाले में आप पाइनएप्पल की filling जो आती है मार्केट की वो डाल सकते हैं। मैंने घर पर भी बनानी बताई है पाइनएप्पल को लेकर के, आप वो डाल सकते हैं। और कुछ भी ना हो तो पाइनएप्पल का मार्केट का जो क्रश आता है वो भी डाल सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि filling ही डालनी है, आप जो Flavour से रिलेटेड क्रश आते हैं वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा chocolate गनाश मेरे पास था, मैंने उसे हल्का सा माइक्रोवेव में क्रीम डाल करके गर्म किया तो ये उतना बन गया है कि मेरे ये चार Cupcakes की filling में चला जाएगा। और अब मैं इसके अंदर इसे फिल कर रही हूँ। यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, जैसे चोको लावा का आता है ना, बिल्कुल उससे मिलता जुलता आता है, वो भी कम दाम में बढ़िया से। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी filling मैंने डाल दी है, ऊपर से उसका पीस लगा दिया और ऐसे ही मैं बाकी के जो चार ही मेरे chocolate के Cupcakes हैं उनमें डाल दूंगी। और इस तरीके से फ्रेंड्स आप बनाकर एक बार देखिएगा। मैं बहुत बार Cupcakes की अपनी recipe शेयर कर चुकी हूँ और बार बार मैं इसलिए करती हूँ क्योंकि इसके order ही इतने आते हैं, ये इतना टेस्टी लगता है। और जिस पेपर मोल्ड में आपने बनाया ये उसी में सेल भी हो जाता है, तो कोई बर्तन बर्तन का चांस भी नहीं होता कि आपको Cupcakes दूसरे में बनाने हैं, उनको शिफ्ट करना है। तो मतलब बहुत ही बढ़िया सी चीज़ है। और कई कई लोग होते हैं ना जो बहुत सारा केक एक साथ खाना पसंद नहीं करते, बस खाना है बच्चों ने बोला है, तो Cupcakes जो है ना एकदम बेस्ट ऑप्शन है। पेस्ट्रीज वगैरह भी होती हैं बट उसमें टाइम बहुत बनाने वाले का लगता है और मेहनत भी ज़्यादा लगती है और बड़ा पीस मिलता है। बट ये आप ट्रैवलिंग की वजह से भी ले जा सकते हैं, फटाफट खा सकते हैं। हर किसी को एक प्रॉपर सर्विंग मिलती है, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत कम भी नहीं, दाम भी ठीक रहता है तो हर कोई इसे प्रेफर करता है। तो अगर आप एक होम बेकर हैं तो इस काम को आगे बढ़ाइए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और यहाँ पर Cupcakes रेडी हो गए हैं और अब मैं इसकी क्रीम तैयार कर रही हूँ। तो मैंने अपना ये Agaro का stand mixer लिया है और ये 1400 की वॉट की कैपेसिटी का है और इसमें आराम से आप पाँच से छः मिनट के अंदर क्रीम को विप कर सकते हैं और क्रीम भी एकदम स्टिफ पीक वाली बनती है और आप अपनी मन चाही केक की डेकोरेशन कर सकते हैं और क्रीम काम करने के दौरान मेल्ट भी नहीं होगी। तो अगर आप फ्रेंड्स एक stand mixer की तलाश में हैं जो आपका परफेक्टली काम कर सके और आपको प्रोफेशनली हेल्प करे तो आप इस stand mixer को ले सकते हैं। इसका ऑनलाइन Purchase link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दिया है और इसका एक डिटेल video भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, जिसमें आप इसकी प्रॉपर डिटेल में प्रोसेस देख सकते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पर देखिए लगभग 200 सौ क्रीम मैंने ली थी और चार से पाँच मिनट के अंदर हमारी स्टिफ पीक वाली क्रीम जो है रेडी हो गई है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे Cupcakes के अंदर filling कर ली है और अब मैंने क्रीम को भी विप कर लिया है। लगभग 200 सौ क्रीम मैंने विप की है और यहाँ पर ये दो नोजल मैंने लिए हैं, इनमें कोई नाम नंबर नहीं है, बट इनका एक डिटेल video मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ जब मैं इन दोनों को लेकर के आई थी। और अब मेरे पास इतना टाइम नहीं है फ्रेंड्स कि मैं क्रीम के अंदर कलर मिलाऊं और फिर इनके ऊपर डेकोरेशन करूँ। तो मैंने क्या किया है, नोजल पाइपिंग बैग में फिट किया है और उसकी एक साइड में ना मैं ये चॉकलेट ब्राउन कलर का थोड़ा सा जेल कलर लगा रही हूँ और इसी से स्मच करके थोड़ा सा एक चॉकलेट और क्रीम का इफेक्ट अपने डिजाइनिंग में देने वाली हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सा कलर लगा लिया मैंने और अब देखिए मैं क्रीम को फिल कर रही हूँ। मैं ये सोच के काम कर रही हूँ कि मेरे ज़्यादा बर्तन ना निकले क्योंकि मुझे फिर पैकिंग करके निकलना भी था। तो यहाँ पर देखिए कम समय में कब बर्तन खराब किए, कैसे हम काम कर सकते हैं वो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्रीम मैंने कर दी है इसके अंदर फिल और I hope इतनी क्रीम से मेरे चार Cupcake डेकोरेट हो जाएंगे, हो ही जानी चाहिए, अदरवाइज फिर से बनानी पड़ेगी। और फिर क्या है, दोबारा पाइपिंग बैग में ये स्मज वाला काम नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए हल्का सा ये चॉकलेटी कलर आ रहा है ना, इसी की वजह से डिजाइन आएगा। और ये देखिए केवल मैं स्टार टिप नोजल से इस तरीके से फ्लावर बना लूंगी। तो एक साइड में देखिए ब्राउन ब्राउन कलर आ रहा है ना, वो कितना सुंदर लग रहा है। और ये नोजल तो समझ लीजिए बहुत ही सुंदर इफेक्ट देता है। ये देखिए कितना प्यारा नीट एंड क्लीन डिजाइन बना है। और अभी आ गई है गर्मियां फ्रेंड्स, क्रीम बहुत जल्दी विप होती है। तो कैसे आप परफेक्ट तरीके से क्रीम प्रॉपरली बना सकते हैं बिना मेल्ट हुए, लंबे समय तक उससे काम कर सकते हैं। और इसके लिए आपको घर में कोई एसी वेसी की जरूरत नहीं है। मैं जहाँ काम कर रही हूँ ना, वह फैन भी ऑफ है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि गर्मियों में क्रीम मेल्ट हो जाती है। वो सारा डिटेल मेथड अगर आप देखना चाहते हैं तो मैंने एक दिन पहले ही, शायद दो दिन पहले इसकी एक डिटेल video शेयर की है whipped cream वाली, वो आप जरूर देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। उसमें मैंने बहुत सारी छोटी छोटी टिप्स शेयर की हैं जो आपको गर्मियों में स्पेशली बहुत हेल्प करेगी, तो जरूर आप उस video को देखिएगा। और अगर आप ओटीजी में परफेक्टली कैसे केक baking की जाती है वो भी सीखना चाहते हैं तो उसकी भी डिटेल video मैंने शेयर की हुई है। तो यहाँ पर मैंने देखिए क्या किया है, दूसरा नोजल लगाया है फिर से पाइपिंग बैग में और पेपिलॉन का एमल्शन लगा दिया है, कलर नहीं लगाया है क्योंकि मैं चाह रही थी क्रीम में भी थोड़ा Flavour आ जाए। और अब इसके अंदर मैं क्रीम को फिल कर लूंगी और अब इससे भी बनाऊंगी मैं डिजाइन। तो देखिए इस वाले नोजल से ना मैं एक फूल बना करके थोड़ा एक्स्ट्रा प्रेशर दे रही हूँ सो that थोड़ी से स्वर्ल वाले फ्लावर बन जाए। बेसिकली मुझे इसे कवर करना था, बहुत ज़्यादा क्रीम भी नहीं लगानी थी, तो मेरा काम देखिए चल गया। और एमल्शन लगाने से ना बहुत ही गजब का टेस्ट आता है।
आप किसी भी अच्छी ब्रांड का इमल्शन ले लीजिए और अगर आपको ये shop नहीं पता है कि कहाँ से ये सब आपको मिलेगा तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिएगा। वहाँ पर आपको Flavorsome shop का एक लिंक मिलेगा जहाँ से आप आराम से जो चाहे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। उनका एक नंबर भी मैंने दिया है, आप उनसे बात भी करके अपनी चीज़ों के बारे में पता कर सकते हैं। और यहाँ देखिए मेरे आठों कप केक्स रेडी हो गए हैं। मैं थोड़ी ही क्लिप इसकी शूट कर पाई, अदरवाइज बहुत करती हूँ क्योंकि जल्दबाजी थी। और इनके ऊपर थोड़े से ये कलरफुल बॉल्स में स्प्रिंकल कर दूंगी। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो, टॉपर हो या कोई चेरीज वगैरह आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। बट क्योंकि मेरे पास इसका बजट फिक्स था तो मैं उस हिसाब से काम कर रही हूँ। तो यहाँ पर chocolate वाला मैंने थर्टी रुपीज़ और जो पाइनएप्पल वाला है वो मैंने ट्वेंटी फाइव पर Cupcake जो है सेल किया था। और उस दिन मेरे पास कोई बॉक्स भी नहीं था और बगल वाले घर में जाना था, तो उन्होंने तो बोला ट्रे में ही भेज दीजिए। मैंने कहा नहीं, मैं आपको एक बॉक्स में दे देती हूँ, मेरे पास एक बॉक्स अवेलेबल है। तो ये देखिए चार एक तरफ आ गए हैं और जो दूसरे चार है वो मैं दूसरी तरफ सेट कर देती हूँ। पास में ही देने हैं तो ये टच नहीं होंगे, बट मार्केट में आजकल कपकेक्स की पैकिंग के बहुत सुंदर सुंदर बॉक्स आते हैं तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और तब तक मेरा जो सामान था वो आया नहीं था तो इसीलिए मैंने ऐसे ही दे दिया। और जब मैंने पैक किया ना तो मुझे लगा ये शायद देते देते ही टच ना हो जाए आपस में, उनकी सारी डेकोरेशन ख़राब ना हो। तो ऑडी का जो यूनी रैप्स आता है ना वो मैंने पेपर लिया और इसको किया ऐसे गुचमुच गुचमुच और बीच में लगा दिया, सो that ये भाई लोग आपस में टच ना करें, आपस में इनकी प्यार मोहब्बत ना हो और ये ऐसे के ऐसे ही सेट रहें और डिज़ाइन भी ख़राब ना हो। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी फटाफट से अपने घर के अंदर अगर आपके पास प्रॉपर ओटीजी है, पेपर मोल्ड है, बॉक्स है, तो कोई भी order जाने ना दें। फिर भले ही आपको कहीं जाना हो, दस मिनट एक्स्ट्रा लग जाए, पर order कभी नहीं छोड़ना, क्योंकि फिर एक, एक इमेज पर सवाल आ जाता है कि भाई इमरजेंसी में ये नहीं भी बनाती हैं, बट अगर आपने बना के दिया है तो वो यही लेसन जाता है कि ये कैसी भी सिचुएशन हो order बनाकर देती है और अच्छे से देती है। तो प्राइसिंग फ्रेंड्स मैंने आपके साथ शेयर कर ही दी है। पैकिंग आप अच्छी सी डिजाइनर बॉक्स में कीजिएगा और जाते जाते बस यही रिक्वेस्ट है, video को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम मिलेंगे नेक्स्ट video में। सो बाय बाय, टेक केयर।